सो हेलो मूवी लवर्स, कैसे हैं आप लोग? तो यार आज की मूवी एक्सप्लेन करने की एक खास वजह है Tiku Weds Sheru, जिसके लीड रोल में नवाजुद्दीन सिद्दीकी और avneet kaur हैं। मूवी में इन दोनों के बीच शादी वाला एंगल दिखाया गया है और कुछ लव मेकिंग सीन्स भी हैं। और क्योंकि दोनों के बीच करीब तीस साल का एज गैप है, मेरे लिए मूवी देखने का सबसे बड़ा कारण यही है कि आखिर ऐसी क्या मजबूरी रही होगी जो अपने से तीस साल बड़े लड़के से अवनीत को शादी करनी पड़ी। तो चलिए जानते हैं कि मूवी में इन दोनों के रिलेशन को किस तरह जस्टिफाई किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो ये कहानी है सिराज खान उर्फ शेरू की, जो वैसे तो एक जूनियर आर्टिस्ट है पर शौक रखता है एक्टर बनने का, लेकिन कहीं पर भी उसकी दाल नहीं गल रही होती है और धीरे धीरे उसकी उम्र भी बढ़ रही है। शेरू कई सालों से मुंबई में है और एक्टिंग में अपना करियर बनाने की कोशिश कर रहा है। मुंबई के किसी चौल में उसका अपना घर भी है जो उसका खुद का है, जहां वो रहता है। लेकिन एज we know कि मुंबई में रहने के लिए एक अच्छी खासी रकम की जरूरत पड़ती है और ऐसे में शेरू का जूनियर आर्टिस्ट के तौर पर अपनी जरूरतों को पूरा करना उसके लिए थोड़ा मुश्किल था। शायद इसीलिए मजबूरन उसे एस्कॉर्ट के बिजनेस में अपने हाथ गंदे करने पड़े, यानी कि वो बड़े-बड़े नेताओं और बिजनेसमैन के लिए लड़कियां सप्लाई करता था। ये सब काम शेरू और उसका दोस्त आनंद मुंबई की किसी खूंखार माफिया डॉन शाहिद के अंडर रहकर करते थे और इसी तरह सालों से शेरू अपनी लाइफ को चला रहा है। लेकिन फिर एक दिन माफिया डॉन शाहिद के राइट हैंड मुख्तार के कुछ गुंडे शेरू के घर आते हैं और उसे बुरी तरह पीटने लगते हैं। दरअसल शेरू ने मुख्तार भाई से करीब दस लाख रुपए लिए थे खुद की फिल्म स्टार्ट करने के लिए, लेकिन वो फिल्म शुरू होने से पहले ही बंद हो गई और बाद में शेरू ने मुख्तार भाई के पैसे भी वापस नहीं किए। तो अब शेरू उनसे बचने के लिए उनसे करीब छह महीने का वक्त मांगता है और जमानत के तौर पर उनके पास अपने घर के कागज गिरवी रखता है, जिस पर मुख्तार भाई के गुंडे कागज लेकर उसकी बात मान लेते हैं। तो अब कैसे भी करके शेरू को छह महीने के अंदर करीब दस लाख रुपए देने होंगे, लेकिन फिलहाल तो उसके पास फूटी कौड़ी भी नहीं है। खैर शेरू की किस्मत उसका साथ देती है और गांव से उसके चचा जान का कॉल आता है, जहां के लोगों को शेरू ने अपने आप को एक फिल्म मेकर बता रखा है और आज भी वहां के लोग ये नहीं जानते कि शेरू एक फकीर चंद जूनियर आर्टिस्ट है। तो चचा जान ने शेरू को कॉल उसकी शादी को लेकर किया है, जो उससे कहते हैं कि उन्होंने फोन पर एक लड़की की तस्वीर भेजी है जो उम्र में थोड़ी कम है लेकिन तुम्हारे लिए परफेक्ट है और इस शादी में उसे अच्छा खासा दहेज भी मिलेगा। तो अब जब शेरू लड़की की तस्वीर देखता है तो उसे लड़की बहुत पसंद आती है और क्योंकि उसे दहेज भी मिल रहा है तो वो उन पैसों से मुख्तार भाई का कर्ज भी चुका सकता है। वेल तो शेरू इस बात से बहुत खुश हो जाता है और तुरंत ही अपने गाँव के लिए निकल जाता है, लेकिन उसे बिल्कुल भी इस बात का अंदाजा नहीं है कि शादी करने के बाद उसकी लाइफ किस मोड़ पर जाने वाली है। वेल जिस लड़की की हम बात कर रहे हैं उसका नाम टीकू है। टीकू बहुत ही डेयरिंग और यंग लड़की है जिसे बचपन से ही फिल्मों के प्रति बहुत लगाव रहा है और उसका सपना भी यही है कि वो एक दिन मुंबई जाकर एक सफल एक्टर बने। लेकिन टीकू के सपने के बीच उसकी फैमिली खड़ी है जो कि बहुत सख्त नेचर की है। तो अब जैसे ही शेरू रिश्ते की बात करने के लिए टीकू के घर जाता है, वहां वो लड़की वालों को अपने बारे में झूठी-झूठी बातें बताता है और कहता है कि वो मल्टीपल बिजनेसेस का मालिक है और स्टॉक मार्केट में भी उसकी अच्छी खासी पकड़ है। शेरू की इन बड़ी-बड़ी बातों से लड़की के घर वाले तो पूरी तरह इंप्रेस हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही टीकू वहां पर आती है और शेरू को देखती है तो उसके सावलेपन और उम्र में बड़े होने की वजह से शादी करने से साफ इनकार कर देती है। टीकू का शादी के लिए इस तरह इनकार करना उसके घर वालों को अच्छा नहीं लगता और वो लोग वहीं पर शेरू के सामने ही उसे मारने पीटने लगते हैं।
जिसे देख सीरू को फैमिली का बर्ताव और वहां का माहौल कुछ भी ठीक नहीं लगता और वो खुद भी शादी के लिए मना करके वहां से चला जाता है। सीरू के जाने के बाद टीकू की फैमिली उसे एक कमरे में बंद कर देती है, जहां पहले तो टीकू खुद को कोसते हुए बहुत रोती है और फिर अपने बॉयफ्रेंड बिन्नी से बात करती है। वो उससे कहती है कि मुझे इस जहन्नुम में नहीं रहना, मुझे बस यहाँ से भागना है। तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मुझे सुपरस्टार बनाओगे, सुपरस्टार तो छोड़ो, तुमने मुझे मुंबई तक नहीं बुलाया। साथ ही वो उसे ये भी बताती है कि आज उसके लिए मुंबई से एक रिश्ता आया था, जिससे बड़ी मुश्किल से पीछा छुड़ाया है मैंने। जिस पर बिन्नी उसका बॉयफ्रेंड उससे कहता है कि तुम्हें शादी के लिए मना नहीं करना चाहिए था, तुम बस एक बार शादी करके मुंबई आ जाओ, उसके बाद मैं सब कुछ संभाल लूंगा और फिर तुम देखना कि बिन्नी अरोरा तुम्हारे सपने को कैसे पूरा करता है। टीकू अपने बॉयफ्रेंड की बात मानकर और उस पर भरोसा कर कर सीरू से शादी कर लेती है, लेकिन उसके घर वालों को यकीन ही नहीं होता कि टीकू ने इतनी आसानी से शादी कैसे कर ली। इसलिए वो उस पर नजर रखने के लिए टीकू की छोटी बहन सना को उसके साथ भेजते हैं ताकि वो उस पर नजर रख सकें। तो अब शादी की उसी रात सीरू सुहागरात मनाने के लिए टीकू के करीब जाता है। तब टीकू उसे खुद से दूर करने के लिए उससे कहती है कि उसके पीरियड्स चल रहे हैं, जिससे सीरू का मूड खराब हो जाता है और वो जाकर चुपचाप सो जाता है। अगले दिन सीरू टीकू और सना को लेकर मुंबई आ जाता है। मुंबई आने के बाद सीरू टीकू और सना के सामने बड़ी बड़ी बातें करता है कि जल्दी ही उसका एक फ्लैट तैयार होने वाला है जहां पर सारी सुख सुविधाएं होंगी, लेकिन फिलहाल कुछ दिनों के लिए तुम्हें यहीं पर एडजस्ट करना होगा। टीकू को इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो तो यहाँ पर किसी और मकसद से आई है। खैर कुछ देर बाद अचानक से टीकू को उल्टियां होने लगती है, जिससे वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। मूवी के अगले सीन में हम देखते हैं सीरू मुख्तार भाई के पैसे वापस करने के लिए जाता है जो उसे दहेज में मिली थी। रात को सीरू हाथ में फूलों का गुलदस्ता लिए जब घर वापस आता है तब टीकू की बहन सना सीरू को बताती है कि उसकी दीदी अपना सारा सामान लेकर यहाँ से भाग गई है। ये बात सुनकर सीरू बहुत ज्यादा गुस्सा होता है और सीधा जाकर पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट दर्ज कराता है। वहीं दूसरी ओर हम टीकू को देखते हैं जो रेलवे स्टेशन पर अपने बॉयफ्रेंड बिन्नी से मिलती है, जहां वो उसके सामने एक शॉकिंग खुलासा करती है और कहती है कि वो प्रेग्नेंट है और उसके बच्चे की मां बनने वाली है। लेकिन बिन्नी उसकी बात से साफ इनकार कर देता है कि ये बच्चा उसका हो ही नहीं सकता, बल्कि किसी और का होगा। बिन्नी की इस बात से टीकू उसे एक जोरदार थप्पड़ जड़ देती है, जिसके बाद बिन्नी उसके सामने कन्फेस करता है और कहता है कि टीकू मेरी शादी पहले ही हो चुकी है और मेरा एक बच्चा पहले से ही है। तो बिन्नी की बात सुनकर टीकू बिल्कुल टूट जाती है और सोचती है कि जिस पर भरोसा करके वो यहाँ पर आई थी उसने ही धोखा दे दिया, तो अब वो किस मुंह से वापस जाएगी। जिसके बाद टीकू बिन्नी को एक और थप्पड़ जड़ती है और फिर दुखी मन से वहां से चली जाती है। अगले दिन सीरू को पुलिस स्टेशन से फोन आता है जो बताते हैं कि उसकी बीबी मिल गई है, लेकिन उसने सुसाइड करने की कोशिश की, जिस वजह से उसे सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तो अब जैसे ही सीरू हॉस्पिटल पहुंचता है वहां पर उसे टीकू की प्रेगनेंसी के बारे में पता चलता है, जब एक नर्स उससे कहती है कि उसकी बीबी और बच्चा दोनों बिल्कुल सुरक्षित हैं। सीरू पूरी तरह से शॉक्ड हो जाता है और इस बात को एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहा था कि जिस लड़की से उसने शादी की वो किसी और के बच्चे की मां बनने वाली है।
सीरू टीकू पर बहुत गुस्सा करता है और उससे कहता है कि मुझे इस बारे में तुम्हारे घर वालों से बात करनी होगी और जल्दी तुम्हें यहाँ से वापस भेजना होगा। लेकिन टीकू घर वापस नहीं जाना चाहती थी, क्योंकि टीकू जानती थी कि अगर ये बात उसके घर वालों को पता चल गई तो वो उसे जान से मार देंगे। शायद इसीलिए टीकू चलती गाड़ी से कूद जाती है जब वो लोग घर वापस जा रहे होते हैं। लेकिन तभी सीरू उसे पकड़ लेता है और बीच सड़क में सबके सामने उसे चांटा मार देता है। वो कहता है कि जब तक तुम्हारे अब्बू यहाँ आकर तुम्हें ले नहीं जाते तब तक तुम हमारी जिम्मेदारी हो। तो अब घर आने के बाद सीरू टीकू के अब्बा को कॉल कर देता है, लेकिन तभी टीकू सीरू से उसका फोन छीन लेती है तो सीरू गुस्से से वहां से निकल जाता है और फिर अपने दोस्त आनंद के साथ ड्रिंक्स वगैरह करने लगता है। जिसके अगले दिन हम देखते हैं कि टीकू सीरू के लिए खाना बना रही होती है और उससे पूछती है कि आप काम से वापस कब आओगे। तब सीरू उससे कहता है कि ये बीबी वाला नाटक मेरे सामने मत करो और फिर से गुस्से से वहां से चला जाता है। घर से निकलने के बाद सीरू एक सूट में जाता है जहां पर उसे एक हैप्पी फैमिली का रोल प्ले करना था, जिसके लिए सीरू के हाथ में एक बच्ची दी जाती है जिसे देखकर सीरू का हृदय परिवर्तन हो जाता है। वो मन ही मन में सोचता है कि इन सब मामले में उस बच्चे की क्या गलती जो अभी तक पैदा भी नहीं हुआ, इसलिए वो टीकू और उसके बच्चे को अपनाने का डिसाइड करता है। तो अब क्योंकि सीरू एक हैप्पी फैमिली लाइफ जीना चाहता था, वो अपने दोस्त को फोन करता है और उससे कहता है कि अब वो दलाली का काम नहीं करेगा और सिर्फ और सिर्फ अपनी एक्टिंग पर फोकस करेगा। इतना कहकर सीरू फोन काट देता है और फिर घर आकर टीकू से अपने प्यार का इजहार करता है। वेल, इस सीन के बाद दोनों के बीच सब कुछ नॉर्मल हो जाता है और हैप्पी फैमिली की तरह रहने लगते हैं। एक दिन सीरू टीकू को एक बहुत महंगी ड्रेस गिफ्ट करता है और फिर उसे डिनर के लिए बाहर ले जाता है, जहां वो दोनों ढेर सारी बातें करते हैं और एक दूसरे को जानने की कोशिश करते हैं। तभी टीकू उसे बताती है कि हमें बचपन से ही गरीबी बर्दाश्त नहीं होती, हमें हमेशा से अमीर लोग ही पसंद थे और एक दिन मैं भी बहुत अमीर बनूंगी। खैर टीकू की इन सब बातों से सीरू थोड़ा अपसेट हो जाता है क्योंकि उसने तो अपने बारे में एक एक बात झूठ बोल रखी है। वेल, इसके बाद दोनों एक बीच में जाते हैं जहां पर टीकू भी सीरू से अपना प्यार का इजहार करती है और फिर दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं। वेल, हम आपको बता दें कि इस किसिंग सीन की वजह से काफी बवाल भी हुआ था क्योंकि अवनीत महज 21 साल की है और नवाज लगभग 50 के। तो अब कुछ दिनों बाद टीकू को बच्चा हो जाता है और जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया है कि सीरू ने अपने बारे में टीकू को कई सारे झूठ बोल रखे हैं। उनमें से एक ये है कि वो एक बड़ा मूवी फाइनेंसर है जिसके लिए वो हर रोज बड़े बड़े एक्टर्स से मिलता रहता है। एक दिन टीकू उससे कहती है कि आप हमें एक बार अक्षय कुमार से मिलवा दीजिए, हम उनके बहुत बड़े फैन हैं। तो सीरू टीकू को अपने स्टूडियो में ले जाता है जहां वो टीकू को बाहर रुकवाकर अपने दोस्त आनंद से अक्षय कुमार से मिलवाने को कहता है। लेकिन आनंद ऐसा करने से उसे साफ मना कर देता है क्योंकि सीरू ने आनंद के साथ काम करने से मना किया था। और तभी आनंद और सीरू के बीच बहस शुरू हो जाती है। सीरू बाहर आकर टीकू से कहता है कि वो टैक्सी लेकर घर चली जाए, आज अक्षय कुमार सेट पर नहीं है। उसके बाद सीरू वापस आनंद के पास जाता है और उसके गाल पर एक चांटा मारकर उससे लड़ाई करने लगता है। वेल, अगले दिन सीरू अपने पुराने माफिया बॉस शाहिद के पास जाता है काम मांगने के लिए, जहां वो उससे कहता है कि अब उसने शादी कर ली है और अब वो दलाली वाला काम नहीं कर सकता, तो आप मुझे कोई और काम दे दो। लेकिन शाहिद उसे काम देने के बजाय जूता मारकर वहां से भगा देता है।
तो अब सीरू ने टीकू के सामने जो खुद की इमेज बनाई है उसे बनाए रखने के लिए उसे पैसों की जरूरत थी। शायद इसीलिए सीरू मूवी के अगले सीन में एक अंडरग्राउंड जगह पर जाता है जहां वो ड्रग्स से भरा एक बैग लेकर शहर की सारी ब्राइटर जगहों में जाकर ड्रग्स सप्लाई करता है। इस काम से सीरू पैसे तो बहुत कमाता है, लेकिन एक दिन पुलिस उसे रंगे हाथों गिरफ्तार कर लेती है और फिर बहुत मारती है। सीरू के रात भर गायब होने की वजह से टीकू काफी ज्यादा परेशान हो जाती है और उसका पता करने के लिए वो उसके दोस्त आनंद के पास जाती है, जहां पर आनंद टीकू को सीरू की सारी सच्चाई उसे बताता है और उससे कहता है कि सीरू कोई अमीर आदमी या मूवी फाइनेंसर नहीं है, वो एक टुच्चा सा जूनियर आर्टिस्ट है और एक नंबर का दलाल है जो लड़कियां सप्लाई किया करता है। ये सब सुनकर टीकू सदमे में आ जाती है और अगले दिन सीरू से मिलने जेल पहुंच जाती है। सीरू फिर से उसे झूठ बोलकर समझाने की कोशिश करता है और कहता है कि मेरा बहुत बड़ा बिजनेस है, इसलिए माफिया और पुलिस का चक्कर तो चलता ही रहता है। लेकिन टीकू को सच्चाई का पता चल चुका था, इसलिए वो उससे कहती है कि तुम कितने बड़े झूठे हो, आनंद ने मुझे सब कुछ बता दिया है, तुम्हारा कोई बिजनेस नहीं है और तुम एक नंबर के फ्रॉड हो, तुमने मुझे झूठे सपने दिखाए और तुमने भी मुझे धोखा दे दिया। वो उससे कहती है कि बचपन से लेकर हमने बहुत कॉम्प्रोमाइज किए, चाहे वो अब्बू के लिए हो, बिन्नी के लिए या फिर तुम्हारे लिए, लेकिन अब हम और कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे और अपनी लाइफ अपने तरीके से जिएंगे। वेल, इस बोल बच्चन के बाद टीकू की हालत इतनी ज्यादा खराब हो जाती है कि उसके पास खाने पीने के लिए भी पैसे नहीं होते और उसे कहीं पर भी काम नहीं मिल रहा था। एक दिन टीकू काम मांगने के लिए किसी स्टूडियो में जाती है जहां पर कंगना रनाउत भी थी। टीकू की नजर जब कंगना पर पड़ती है तो वो उससे मिलने की कोशिश करती है, लेकिन कंगना के बॉडीगार्ड टीकू को धक्का मारकर नीचे गिरा देते हैं। वेल, तभी टीकू को राजा नाम का एक आदमी मिलता है जो खुद को सीरू का दोस्त बताता है। राजा टीकू से वादा करता है कि वो उसे फिल्मों में काम दिलवाएगा और उसका ऑडिशन भी लेता है, जिससे टीकू को राजा पर यकीन हो जाता है कि वो उसे हीरोइन बनाने में उसकी मदद करेगा। लेकिन फिर राजा टीकू से कहता है कि हीरोइन बनने के लिए सिर्फ टैलेंट से काम नहीं चलता, लोगों को खुश भी करना पड़ता है। सारी एक्ट्रेस ऐसा ही करके सुपरस्टार बनी है और वैसे भी एक बार तुम सुपरस्टार बन गई तो फिर तुम्हें कोई नहीं रोक पाएगा। टीकू राजा के घिनौने इरादे को समझ नहीं पाती और भरोसा करके उसकी बात मान लेती है। टीकू को इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि राजा उसकी दलाली कर रहा है। वेल, इसके बाद राजा टीकू को एक आदमी के पास भेजता है जहां पर टीकू को ना चाहते हुए भी उस आदमी के साथ सोना पड़ता है। तो अब अगली सुबह टीकू राजा को फोन लगाती है, लेकिन राजा उसका फोन ही नहीं उठा रहा होता। टीकू सीधा उसके स्टूडियो पहुंच जाती है जहां पर राजा टीकू को पहचानने से भी इनकार कर देता है और उसे धमकी भी देता है कि ये मुंबई है, यहाँ पर कोई भी किसी का सगा नहीं है। दरअसल टीकू कास्टिंग काउच का शिकार हो चुकी थी। खैर, रोती हुई टीकू जब घर वापस पहुंचती है तो देखती है कि उसके घर वाले यहाँ पर आए हुए हैं। टीकू उन्हें देखते ही वहां से भाग जाती है। शाम को जब घर वापस लौटती है तो देखती है घर में ताला डला हुआ है। दरअसल टीकू के घर वालों ने सना को लेकर भोपाल चले गए और उसके घर में ताला लगा दिया। खैर, ताला तोड़कर टीकू घर के अंदर जाती है और आराम करने लगती है, लेकिन कुछ देर बाद वहां पर शाहिद के आदमी आकर सीरू के घर में कब्जा कर लेते हैं। टीकू उनसे रिक्वेस्ट करती है कि वो लोग एक बार अपने बॉस से मिलवा दें, जिसके बाद जब वो लोग उसे शाहिद के पास ले जाते हैं, जहां पर टीकू शाहिद से सीरू को छुड़वाने की बात करती है और बदले में वो कुछ भी करने को तैयार थी, तब शाहिद उससे कहता है कि आज रात एक पार्टी होने वाली है जिसमें बड़े-बड़े दिग्गज नेता और बिजनेसमैन आने वाले हैं, तो तुम्हें उस पार्टी में नाचना होगा, साथ ही कुछ लोगों को खुश भी करना होगा। टीकू शाहिद की सारी शर्तें मान लेती है, जिसके बदले में शाहिद आनंद के थ्रू सीरू को जेल से छुड़वा देता है। वहीं पर आनंद सीरू को बताता है कि किस किस ने उसकी बीबी के साथ क्या क्या किया है, जिसके बाद सीरू गुस्से में आग बबूला हो जाता है और कहता है कि जिन्होंने भी मेरी बीवी के साथ गलत किया है मैं इसका बदला लेकर रहूंगा। जिसके अगले सीन में सीरू भी एक लड़की बनकर उसी पार्टी में पहुंच जाता है जहां पर टीकू नाचने वाली थी। वेल, इस पार्टी में मौजूद अलग अलग दल के नेता चंद्रेश भुंड और रिजवी अहमद, जो दोनों एक दूसरे के कट्टर दुश्मन हैं। सीरू ये बात जानता था कि उसे बस एक छोटी सी चिंगारी लगानी है, आग अपने आप भड़क जाएगी, और होता भी ठीक वैसा ही है जैसा सीरू ने प्लान किया था। सीरू रिजवी अहमद के एक आदमी पर गोली चलवा देता है, तब सब लोग एक दूसरे पर गोली चलाने लगते हैं और एक दूसरे को मार डालते हैं। इतने में सीरू अपनी बीवी को वहां से सुरक्षित निकालने में कामयाब हो जाता है। वेल, जब टीकू को पता चलता है कि सीरू ने उसे बचाने के लिए अपनी जान भी जोखिम में डाल दी, वो पिछली सारी बातों को भुला देती है और सीरू को जेल से बाहर देखकर बहुत खुश होती है। और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ही मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो ये थी दोस्त Tiku Weds Sheru movie की फुल एक्सप्लेनेशन। मूवी की स्टोरी बहुत सिंपल है, तो अगर आपने इस वीडियो को देख लिया है तो मुबारक हो, आपने मूवी देखकर अपने दो घंटे वेस्ट नहीं किए। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।